Hello everyone, welcome to Ayurved study. आज हम govind Parikh के पेज नंबर टू से स्टार्ट करेंगे। govind Parikh हमको आप लोगों ने लास्ट वीडियो में फर्स्ट पेपर पढ़ा फर्स्ट पेपर पढ़ा होगा, उसमें आपने देखा होगा कि बहुत सारे सब सारी चीज़ों के भेद बताए हैं, कुछ एक्स्ट्रा थे वो सब मैंने उसमें लिख दिए थे। तो आपको ऐसा नहीं है कि सिर्फ उनकी संख्या याद करनी है, उनके एक बार आप लोगों को नाम भी बार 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 देखने पड़ेंगे, क्योंकि एकदम से ऐसा आ जाता है कि घोल किसने बताया है, घोल किसका भेद है, दधि के कितने भेद बताए हैं, दधि के मतलब गाय भैंस आदि वाले भेद किसने बताए हैं, तो इसलिए हम लोगों को भेद के नाम भी पता होना ज़रूरी है। तो हम देखते हैं स्नेह की प्रविचारणाएँ। तो स्नेह की प्रविचारणाएँ कितनी होती है? आचार्य चरक के अनुसार चौबीस और चौंसठ, आचार्य वाग्भट के अनुसार भी चौंसठ और काश्यप के अनुसार बीस। तो चौ-, चौबीस कौन सी है प्रविचारणा है जो है ओदन, विलेपी, पेया, मांस, यूष वगैरह ये सब चीज़ें आती है। चरक सूत्र स्थान तेरह में बताया है, ठीक है। और चौंसठ भी बताया कि रस के भेद से। आचार्य वाग्भट ने भी सिक्सटी फोर बताए हैं रस के अनुसार कि रस के तरतम भेद से कि दो दो रस वाले कॉम्बिनेशन, तीन रस वाले, चार पाँच छः, ऐसे रस वाले कॉम्बिनेशन कितने होते हैं सिक्सटी फोर। और आचार्य काश्यप के अनुसार कितने होते हैं बीस, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं स्वेदन के भेद। तो स्वेदन के दो भेद होते हैं, सबसे पहले तो सअग्निस्वेद और निराग्निस्वेद। तो सअग्निस्वेद आचार्य चरक ने तेरह बताए हैं, आचार्य वाग्भट और सुश्रुत ने चार चार और आचार्य काश्यप ने आठ भेद बताए हैं, ठीक है। और निराग्निस्वेद आचार्य चरक ने दस, सुश्रुत ने सात और वाग्भट ने भी दस, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सअग्निस्वेद। सअग्निस्वेद आचार्य चरक के अनुसार होते हैं संकरो प्रस्तरो नाड़ी परिषेको अवगाहनम जैनताको अश्मग्नम कर्षु कुटीभू कुंभिकेव च कूपो होल्लागित्यते स्वेदयन्ति त्रयोदशा, ठीक है। संकर स्वेद, प्रस्तर स्वेद, नाड़ी, परिषेक, अवगाहन, जैनताक, अश्मग्न, कर्षु, कुटी, भू, कुंभी, कूप, होल्लाक, ये तेरह प्रकार के स्वेद आचार्य चरक ने बताए हैं। आचार्य सुश्रुत और वाग्भट ने सेम बताया, ताप, उष्म, उपनाह और द्रव स्वेद। और आचार्य काश्यप ने जो आठ स्वेद बताए हैं उनमें हस्त स्वेद और ये सब आते हैं, ठीक है। निराग्निस्वेद, निराग्निस्वेद आचार्य चरक और वाग्भट ने दस बताए हैं और आचार्य सुश्रुत ने सात बताए। तो कौन कौन से हैं आचार्य चरक ने कौन से बताए हैं? व्यायाम, उष्ण सदन मतलब गर्म जगह पे निवास करना, गुरु प्रावण भारी मोटे मोटे वस्त्र पहनना, क्षुधा भूख, मद्यपान करना, भय क्रोध, उपनाह आहो मतलब किसी से लड़ाई करना और आतप का सेवन, धूप में से बैठना, ये सब क्या होते हैं निरग्निस्वेद है। आचार्य वाग्भट ने व्यायाम और उष्ण सदन के स्थान पर निवात में रहना और परिश्रम करना बताया है। और आचार्य सुश्रुत ने कौन से साथ बताए? निवात में रहना, धूप का सेवन करना, गुरु प्राण भारी वस्त्र पहनना, युद्ध का मतलब लड़ाई करना, व्यायाम करना, भार उठाना और क्रोध, ये सब होते हैं निरग्निस्वेद। तो आचार्य चरक ने तेरह प्रकार के सअग्निस्वेद बताए, सुश्रुत और वाग्भट ने चार चार, काश्यप ने आठ। और निरग्निस्वेद कितने बताए हैं? आचार्य चरक और वाग्भट ने दस और सुश्रुत ने सात।
हो गए स्वेदन। अब हम देखते हैं शिरोरोग। शिरोरोग का वर्णन आचार्य सुश्रुत और आचार्य चरक तीनों, आचार्य सुश्रुत, चरक और वाग्भट तीनों ने किया है, लेकिन आचार्य चरक ने सिर्फ पांच भेद बताए हैं। कौन से? वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज और कृमिज। आचार्य सुश्रुत ने वातज, पित्तज, कफज, रक्तज, सन्निपातज, कृमिज, फिर कौन से एक्स्ट्रा? क्षयज, सूर्यावर्त, अनंतवात, अर्धावभेदक और शंखक। तो ग्यारह होते हैं, उनमें से पांच तो कॉमन वाले हैं, ठीक है, वात, पित्त, कफ, सन्निपात और रक्तज। फिर अपन ने चरक में कृमिज पढ़ा तो ये भी कृमिज हो गया। एक्स्ट्रा है क्षयज, सूर्यावर्त, अनंतवात, अर्धावभेदक और शंखक। आचार्य माधव ने बताए हैं ग्यारह, वाग्भट ने भी दस बताए। आचार्य वाग्भट ने कौन कौन से नहीं बताए? सुश्रुत में से अनंतवात और क्षयज को नहीं बताया है और सिरकंप बताया है, ठीक। हृदय रोग कितने होते हैं? आचार्य चरक के अनुसार पाँच, वात, पित्त, कफ, सन्निपातज और कृमिज, और आचार्य सुश्रुत के अनुसार चार, सन्निपातज को नहीं माना है। अब प्रमेह पीड़िकाएं, तो आचार्य चरक के अनुसार सात, तीन कफज, चार पित्तज। सुश्रुत ने रुको लाइन से पढ़ते, चरक के अनुसार सात, काश्यप के अनुसार आठ, भोज के अनुसार नौ, सुश्रुत और वाग्भट के अनुसार दस। तो आप ऐसे याद कर सकते, चकाबो सवा, ठीक है, चरक, काश्यप, भोज और सुवा, ठीक है, सुश्रुत और वाग्भट। तो अपन इनकी मैंने टेबल बनाई है, वो देख लेते हैं। आपको ना चरक वाली याद करनी है। सराविका, कच्छपिका, जालिनी, सर्षपी, अलजी, विनता और विद्रधि। इसके लिए मैंने ट्रिक बनाई है। सर कछुए ने जाली से सरसप खाया तो अलजी मतलब एलर्जी हो गई। सरसों खाने से कछुआ कछुआ था, उसने जाली में सरसों रखे थे तो वो खाया तो उसको एलर्जी हो गई। तो उसको देख लिया विनीता ने कि वो सरसों खा रहा है और एलर्जी एलर्जी हो गई, तो उसको मतलब इतना ज़्यादा शौक लग गया कि उसको उससे विद्रधि हो गई, ठीक है। तो सर से सराविका, कछुए से कच्छपिका, जाली से जालिनी, सरसों से सरसपी, एलर्जी से अलजी, विनीता से विनीता और विद्रधि, ठीक है। तो ये सात तो सुश्रुत ने भी बताई, लेकिन सुश्रुत ने तीन एक्स्ट्रा कौन सी बताई है? पुत्रिणी, मसूरिका और विदारिका। आचार्य काश्यप ने भी सात बताई, लेकिन अरुणसिका एक्स्ट्रा बताई है। आचार्य भोज ने अरुणशिका और कुलत्थिका एक्स्ट्रा बताई है, ठीक। अब प्रमेय पीड़िका हो गई, चरक के अनुसार सात, काश्यप के अनुसार आठ, भोज के अनुसार नौ और सुश्रुत वाग्भट के अनुसार दस। अब शोथ के उपद्रव आचार्य चरक ने सात बताए, आचार्य सुश्रुत ने नौ बताए हैं। तो आचार्य चरक ने कौन कौन से सात बताए? वमन, श्वास, अरुचि, तृष्णा, ज्वर, अतिसार और दुर्बलता। और आचार्य सुश्रुत के अनुसार हिक्का और कास। तो हिक्का, कास, श्वास, अरुचि, तृष्णा, ज्वर, अतिसार, वमन और दुर्बलता, ऐसे नौ होते हैं। चरक ने हिक्का और कास को नहीं माना है।
इसके बाद हम देखते हैं अंतर्विद्रधि के स्थान। तो अंतर्विद्रधि के कितने स्थान? आचार्य चरक के अनुसार 9 और आचार्य सुश्रुत के अनुसार 10। तो आचार्य सुश्रुत ने चरक में जो 9 है उनमें से गुदा एक्स्ट्रा बताया है। तो ये हृदय, क्लोम, यकृत, प्लीहा, कुक्षी, वृक्क, नाभि, वंक्षण और बस्ती। तो ऊपर से आते हैं, पहले सबसे पहले लंग्स आते हैं तो क्लोम मान लो, फिर हार्ट, हृदय, यकृत और प्लीहा दोनों साइड। फिर कहाँ होते हैं? पेट में होते हैं तो कुक्षी, पेट में नाभि और वृक्क मतलब इंटस सॉरी किडनी और अम्बिलिकल अम्बिलिकस भी होता है। फिर वंक्षण, इंग्वाइनल रीजन और यूरिनरी ब्लेडर। और आचार्य सुश्रुत ने गुद प्रदेश भी माना है। उसके बाद देखते हैं हम अग्र्य। तो आचार्य चरक ने 152 बताए हैं, अष्टांग संग्रह ने 155 और अष्टांग हृदय ने 55 बताए हैं। अग्र्य में से कभी-कभी क्वेश्चन आ जाते हैं, डायरेक्ट उठ के नंबर पूछ लेते हैं या फिर किसी भी अग्र के बारे में बो-, बोल, बोल देते हैं कि कौन जल क्या है, तो जल आसपास कराना, ठीक है, ऐसे करके। फिर कल्पना है, तो अपन ने पढ़ा पंचविध कषाय कल्पना होती है। तो आचार्य चरक ने 5 बताए, स्वरस, कल्क, शत, शत है ये, ठीक है, शत, शीत और फांट। तो शत क्या होता है? क्वाथ होता है। आचार्य सुश्रुत ने क्षीर कल्पना एक्स्ट्रा बताई है। आचार्य काश्यप ने पंचविध में चूर्ण और अभिशव, अभिशव मतलब मध्य कल्पना। तो 5 तो आप लोगों को मतलब बहुत अच्छे से याद होगी, स्वरस, कल्क, शत, शीत और फांट। आचार्य सुश्रुत ने उसमें क्षीर कल्पना ऐड कर दी और आचार्य काश्यप ने चूर्ण और अभिशव ऐड कर दिया। अब मधु के भेद मतलब उन्होंने शहद के भेद बताए। आचार्य चरक ने 4 बताए हैं, ब्राह्मण, पोत्तिक, माक्षिक और शोद्र। और आचार्य सुश्रुत ने दाल, आर्घ्य, उद्दालक और छात्र, ये याद रखना पड़ेगा। क्या है? ब्राह्मण, पोत्तिक, माक्षिक और शोद्र। तो देखो माक्षिक भी मधु का पर्याय है, शोद्र मधु का पर्याय है। ब्राह्मण मतलब मक्खी से भंवरे टाइप जो होती है उससे आता है, फूल, फूल पे भंवरे घूमते हैं तो इसे याद कर सकते हैं कि ब्राह्मण और पोत्तिक। फिर दाल और छात्र याद करना, आर्द्य और उद्दालक अलग से होता है। तो चरक ने कौन से चार बताए? ब्राह्मण, पोत्तिक, माक्षिक और शोद्र। आचार्य सुश्रुत ने बताया दाल, आर्घ्य, उद्दालक और छात्र। फिर आहार के भेद, तो आचार्य चरक ने बोला आशित, खादित, पीत और लिट। आचार्य भावप्रकाश ने 6 बताया, शारंगधर ने भी 6 बताया। तो 4 में कौन सा एक्स्ट्रा होता है? चौस्य और चर्व्य। आशित, खादित, पीत, लीड, चौस्य और चर्व्य। कुक्षी के भेद कितने होते हैं? आचार्य चरक के अनुसार 3 होते हैं, वाग्भट के अनुसार 2 और काश्यप के अनुसार 4। इसमें क्या वो ऐसा था ना कि कुक्षी को, हमारा जो कुक्षी है उसको हम 4 भागों में बांटेंगे, जैसे हमारा स्टमक है ये, है ना, ठीक है, तो इसको ऐसे यहाँ से यहाँ तक है तो इसको हम ऐसे चार भागों में बांटेंगे। तो ये आचार्य काश्यप और आचार्य वाग्भट ने बोला है और आचार्य चरक ने इनको तीन भागों में बांटने को बोला है। तो इन्होंने ऐसा बोला है कि जो तीन भागों में बांटे तो एक भाग ठोस होगा, एक भाग द्रव होगा और एक भाग खाली रहेगा जो दोषों के लिए रहेगा। और जिन्होंने चार बोले उन्होंने क्या बोला कि दो भाग द्रव ठोस रहेगा, एक भाग द्रव होगा और एक भाग खाली रहेगा। ठीक है, अब देखते हैं उदावर्त के भेद। तो उदावर्त के भेद आचार्य चरक और आचार्य काश्यप ने छः बताए और सुश्रुत ने तेरह बताए। तो आचार्य सुश्रुत ने कौन से तेरह बताए? वो जो हमने तेरह वेग पढ़े थे लास्ट वीडियो में, जिन वेगों को हमको धारण करना चाहिए, वो तेरह वेग आ जाएंगे यहाँ पर। और आचार्य चरक के अनुसार उदावर्त के छः भेद कौन से होते हैं बताती हूँ। वात, मूत्र, पुरुष, शुक्र, शर्दी, शौतु, निरोधज। मतलब वात निरोधज, मूत्र निरोधज, पुरुष निरोधज, शौधु निरोधज, शर्दी निरोधज और शौथु निरोधज, कि इन सबको रोकने से होने वाले। ठीक है, इसमें लेकिन छः ही है, वात, मूत्र, पुरुष और शुक्र, छर्दी और शौतु। इसके बाद आता है शुक्र दोष। तो शुक्र दोष आचार्य चरक ने आठ बताए, आचार्य सुश्रुत ने ग्यारह बताए। आचार्य सुश्रुत ने शारीरिक स्थान के चैप्टर टू में भी आठ दोष बताए शुक्र दोष बोल के। वो जो आर्तव के जो दोष है ना, वात वात पित्त कफ, पूर्णगंधी, ग्रंथि, क्षीण और मूत्र पुरुष ग्रंथि। ठीक है, तो इन्होंने जो आचार्य सुश्रुत ने ग्यारह बताए उनमें से चार साध्य, पांच कष्ट साध्य और दो असाध्य। आचार्य चरक वाले देखते हैं। आचार्य चरक ने शुक्र के दोष बताए, तनु मतलब पतला होना, शुष्क सूखा होना, फेनिल झाग युक्त, अश्वेत मतलब श्वेत वर्ण का नहीं होना, पुति मतलब उसमें से गंध आना, अति पिच्छिल होना, अन्य धातु सहित मतलब उसमें कुछ भी धातु मिल जाना, रक्त वगैरह, ठीक है, और अवसादी होना। तो तनु, शुष्क, फेनिल, अश्वेत, पुति, अति पिच्छिल, अन्य धातु सहित और अवसादी। तो कितने हो गए शुक्र के भेद? शुक्र दोष आचार्य चरक ने आठ बताया, आचार्य सुश्रुत ने ग्यारह बताए। आर्तव के काल की ऋतु काल मतलब मतलब जो पीरियड्स वाला टाइम होता है वो कितने दिन का होता है, आर्तव कितने समय तक निकलता है, तो आचार्य चरक ने बोला है पाँच रात्रि तक, आचार्य सुश्रुत वाग्भट ने बोला है तीन दिन तक और हारित ने सात दिन। तो सुश्रुत और वाग्भट ने तीन दिन सबसे कम, ठीक है, चरक ने उसमें दो और ऐड कर दिए तो पाँच, हारित ने उसमें दो और ऐड कर दिए तो सात। ठीक है, तो आचार्य सुश्रुत और वाग्भट के अनुसार तीन दिन, आचार्य चरक के अनुसार पाँच रात्रि, हारित के अनुसार सात दिन और मॉडर्न के अनुसार तीन से पाँच दिन। अब देखते हैं नपुंसक के भेद कि नपुंसकता कितने प्रकार के होते हैं। तो चरक के अनुसार चार और सुश्रुत के अनुसार पाँच। आचार्य चरक का जो सूत्र स्थान में अष्टोत्तरीय अध्याय है ना, उसमें साथ में सारे मतलब मैक्सिमम डिसीज के भेद दिए हुए हैं। तो एक बार उस चैप्टर को आप लोग देख लेना क्योंकि उसमें सभी के भेद मिल जाएंगे एक साथ में। ठीक है, तो चरक के अनुसार चार कौन से? ध्वजोपघात, बीजोपघात, वृद्धावस्था जन्य और शुक्रक्षयजन्य। ठीक है, ध्वजोपघात जन्य, बीजोपघात जन्य, वृद्धावस्था जन्य और शुक्रक्षय जन्य। और आचार्य सुश्रुत ने कौन से पांच बताए? चार तो शुक्रज, आसेक्य, सौगंधिक, कुंभिक और ऋषभ, और एक है शंट, नर और नारी शंट। अब है क्लैब्य के भेद, तो क्लैब्य के जो चार भेद है ना, ये वही है चरक के अनुसार नपुंसकता के भेद, तजोपघात, बीजोपघात, वृद्धावस्था और शुक्रक्षयजन्य। लेकिन आचार्य सुश्रुत ने छह कौन से बताए? मानसिक, शुक्रक्षयजन्य, अतिमैथुनजन्य, शुक्र वेग अवरोधज, मेढ्र रोगजन्य और सहज। मेढ्र रोगजन्य और सहज वाला जो है ना वो असाध्य है, ठीक है। तो मेढ्र रोगजन्य, सहज असाध्य, उसके अलावा कौन कौन से? मानसिक, शुक्रक्षयजन्य और शुक्र वेग अवरोधजन्य और अतिमैथुनजन्य। अब आगे देखते हैं बल वृद्धि कर भाव। बल वृद्धि कर भाव का वर्णन आचार्य चरक ने शारीरिक स्थान में क्या है, उसमें वही है कि बलवत, बल बलवान देश में जन्म लेना, बलवान काल में, बलवान परिवार में जन्म लेना, फिर आहार, साथ में सत्व, ये सब चीज़ें आएगी बल वृद्धि कर भाव में। तो ये कितने होते हैं? तेरह। शरीर वृद्धि कर भाव कितने होते हैं? आचार्य चरक ने चार और वाग्भट ने सत्रह बताए। तो चरक के चार कौन से? काल से, स्वभाव संसिद्धि, आहार से और अविघात, किसी प्रकार का आघात नहीं होने से। तो क्या होता है? शरीर की वृद्धि होती है। काल संयोग, काल योग, स्वभाव संसिद्धि, आहार सोष्ठ और अभिघात, अविघात। और आहार परिणाम कर भाव कितने होते हैं? छः चरक के अनुसार। उष्मा, वायु, क्लेद, स्नेह, पाककाल और आहार विधि विशेषायतन। क्या आहार का अच्छे से पाक से उष्मा की वजह से होगा, वायु की वजह से, क्लेदन की वजह से, स्नेह की वजह से, पाचन का काल सही हुआ तो, और आहार विधि विशेषायतन जो हमने पढ़े, प्रकृति विकृति ये सब, सॉरी प्रकृति, उपयोगिता, उपयोग संस्थान, मात्रा, काल, राशि, ये सब, ठीक है, तो वो आ जाएंगे इसमें। और अष्टांग हृदय में आहार परिणाम कर भाव नहीं बताए। तो बल वृद्धि कर भाव तेरह, शरीर वृद्धि कर भाव चार और वाग्भट के अनुसार सत्रह और आहार परिणाम कर भाव छः होते हैं। अब कोष्ठांग, तो जितने भी हमारे शरीर में ऑर्गन्स है, फुफ्फुस वगैरह ये सब आएंगे। तो चरक ने पंद्रह बताए, फुफ्फुस को छोड़ के बाकी मतलब हृदय, आमाशय, पक्वाशय, ये सब चीज़ें इसमें आएगी कोष्ठांग में। आचार्य सुश्रुत और वाग्भट ने आठ बताए और काश्यप ने तेरह बताए। आशय कितने होते हैं? सुश्रुत ने सात बताए, स्त्रियों में आठ। जैसे आमाशय, पक्वाशय, मूत्राशय, ये सब चीज़ें इसमें आएगी, लेकिन स्त्रियों में गर्भाशय भी होता है। तो आचार्य काश्यप और सुश्रुत ने सात बताए हैं, ठीक है। अब त्वचा के भेद, त्वचा के भेद आचार्य चरक ने छः, सुश्रुत और अष्टांग हृदय आधुनिक में सात, अष्टांग हृदय में छः। तो आचार्य चरक और अष्टांग हृदय वालों ने छः भेद बताए, सुश्रुत, अष्टांग संग्रह और मॉडर्न वालों ने सात भेद बताए। अवभासिनी, लोहिता, ताम्रा, वेदिनी, मांसधरा, ये सब।
ये ये सब चीज़ें क्या आप लोग ना एक नोट्स बनाना और उसमें सबके भेद एक साथ में लिख लेना, तो एक तरह से कंफ्यूजन बुक बन जाएगी। यहाँ पर उन्होंने तुलनात्मक अध्ययन किया है, लेकिन हमको सिर्फ संख्या से ही कोई मतलब नहीं है, हमको उनके नाम भी पता होने चाहिए, इसलिए। फिर धमनियाँ कितनी बताई आचार्य चरक ने? धमनियाँ 200 बताई है और आचार्य सुश्रुत ने 24 बताई है। इन सब के नाम मैंने इसलिए नहीं लिखे क्योंकि ये सब चीज़ें ना आप लोगों को भी बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए। अगर आपको सब चीज़ सीधे मिल जाएगी तो आप लोग मेहनत नहीं करोगे। आप लोगों को बार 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 अगर देखोगे तो खुद से ढूंढ के लिखते हैं ना, तो हमको चीज़ें ईजीली याद होती है। तो ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि आप लोग सारा लिखना, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें जो आपको सही से मिल जाएगी, ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ेगा, लेकिन आप लोग खुद से लिखोगे, अपनी इंद्रियों का यूज़ करोगे तो सही रहेगा, ठीक है। कुष्ठ के कितने भेद बताए हैं? 7, 18 और असंख्य। तो कुष्ठ के महा महा होती महाकुष्ठ होती है और शूद्र कुष्ठ होती है, ठीक है। तो महाकुष्ठ के 7 है, शूद्र के 11 है, तो या तो 7 होंगे या फिर टोटल मिला के 18। तो आचार्य चरक ने निदान स्थान में 7 बताए हैं और चिकित्सा स्थान में 18 है, फिर असंख्य बताए, ठीक है। आचार्य सुश्रुत ने भी 18 बताए हैं, आचार्य भेल ने भी 18 बताए, 9 साध्य और 9 असाध्य। उन्माद के भेद, उन्माद के कितने भेद होते हैं? 5, वात पित्त कफ सन्निपातज और आगंतुज। और आचार्य चरक ने सॉरी आचार्य सुश्रुत ने विषज भी बोला है, माधव करने ही विसुश्रुत के अनुसार बोले। तो उन्माद के भेद चरक के अनुसार 5 होते हैं, वात पित्त कफ सन्निपातज आगंतुज, और आचार्य सुश्रुत के अनुसार विषज भी होता है। अब शोथ के भेद, तो शोथ के 2 भेद, पहले तो है 2 वाला निज और आगंतुज, 3 वाला वात पित्त कफ, 2 वाला निज और आगंतुज, फिर 5 वाला वातज पित्तज कफज सन्निपातज रक्तज और आगंतुज ऐसे। फिर कफ छठा वाले में ऐसा हो जाएगा कि उन्होंने वात पित्त कफ सन्निपातज रक्तज आगंतुज 5 बोल, मतलब सॉरी उसमें मैंने 5 वाले में 6 बता दिए थे, 5 वाले में आगंतुज नहीं रहेगा। फिर 3 में वात पित्त कफ सन्निपातज, सॉरी वातज पित्तज कफज, फिर 9 में वातज पित्तज कफज सन्निपातज, फिर द्विदोषज, फिर द्विदोषज हो गया, फिर आगंतुज हो गया, फिर रक्तज हो गया। तो ऐसे होते हैं। तो आचार्य चरक ने 2 और 3 बोले हैं, आचार्य सुश्रुत ने 2, 5 और 6, वाग्भट ने 3 और 9 और माधव ने भी 9 बोले। अब देखते हैं ग्रंथि के भेद। तो ग्रंथि के भेद कितने हैं? वात पित्त कफ सन्निपात, वातज पित्तज कफज, सिराज मेदज और मांसज। सुश्रुत ने मांसज को नहीं बोला है, ठीक है। और वाग्भट ने वातज पित्तज कफज, सिराज मेदज मांसज, अस्थिज व्रणज और रक्तज। तो वाग्भट के याद कर लो आप, वातज पित्तज कफज सिराज मांसज मेदज अस्थि व्रण और रक्तज, ठीक है। तो अगर हमको चरक वाले करने हैं तो ये सब हटा देंगे, अस्थि व्रणज रक्तज, और आचार्य सुश्रुत वाले करने हैं तो मांसज हटा देंगे, ठीक है।
फिर देखते हैं वृद्धि के भेद। तो आचार्य चरक ने वृद्धि के तीन भेद बताए, वृद्धन, मूत्र वृद्धि और मेदज वृद्धि। और आचार्य सुश्रुत ने बताया वातज, पित्तज, कफज, रक्तज, चार तो हो गई, मेदज और मूत्रज और आंत्रज। ठीक है, जो आंत्र वृद्धि है ना वो असाध्य भी है। ठीक है, तो वात, पित्त, कफ, रक्त, मेद, मूत्र और आंत्र वृद्धि। श्लीपद के भेद आचार्य चरक ने एक बताया है और आचार्य सुश्रुत ने वातज, पित्तज, कफज। भगंदर का चरक ने एक भी भेद नहीं बताया है, आचार्य सुश्रुत ने पांच बताया और आचार्य वाग्भट ने आठ बताया। तो कौन कौन से भगंदर के भेद? शतपौनक, उष्टग्रीव, परिश्रावी, शंभुक, उन्मार्गी, ये आचार्य सुश्रुत के अनुसार पांच। और आचार्य वाग्भट ने तीन एक्स्ट्रा कौन से बताए? परिक्षेपी, ऋजु और अर्शभगंदर। शतपौनक, उष्टग्रीव, परिश्रावी, शंभुकावर्त, उन्मार्गी, परिक्षेपी, ऋजु और अर्शभगंदर। शतपौनक होता है वातज, उष्टग्रीव पित्तज, परिश्रावी कफज, शंभुकावर्त सन्निपातज, उन्मार्गी आगंतुज। परिक्षेपी में वात पित्त, ऋजु में वात कफ और अर्शों में पित्त कफ। ठीक, अब अर्श के भेद देखते हैं। अर्श के भेद आचार्य चरक ने दो बताए, सहज और उत्तर कालज, या फिर आर्द्र और शुष्क। शुष्क वाले में कौन सा दोष होगा? वात और कफ, और आर्द्र वाले में होगा पित्त और रक्त। ठीक है, आचार्य सुश्रुत ने बताया वात, पित्त, कफ, रक्त, सन्निपातज और सहज। अर्श के दोष कितने होते हैं? तीन, मेद, मांस और त्वक, आचार्य चरक के अनुसार। और सुश्रुत के अनुसार त्वचा और मांस ही होता है, उन्होंने मेद नहीं माना है। तो आचार्य चरक ने अर्श के दूष्य में मेद माना है और आचार्य सुश्रुत ने अर्श के दूष्य में त्वचा और मांस को ही माना है, मेद नहीं माना है। ठीक है, पांडु के भेद। पांडु कितनी होती है? चरक और माधव के अनुसार पांच, वात, पित्त, कफ, सन्निपातज और मदभक्षण जन्य। और आचार्य सुश्रुत के अनुसार चार, पानकी, लागरक, अलसाख्य। चाहिए पांडु के बारे उन्होंने मृदभक्षण जन्य नहीं मानी। तो आचार्य सुश्रुत के अनुसार वातज, पित्तज, कफज और सन्निपातज। ठीक है, और आचार्य हारित के वात, पित्त, कफ, सन्निपातज, मृदभक्षण जन्य का हो गए पांडु। फिर कामला, कुंभ कामला और सॉरी शाखा आश्रित और कोष्ठाश्रित, और एक है हलीमक। कामला के दोष कितने हैं? चरक ने रक्त, मांस और त्वचा, और सुश्रुत ने केवल रक्त। तो ऐसा बोल सकते हैं सुश्रुत ने दूसरे कम बता रहे, सुश्रुत ने अर्श में भी त्वचा और मांस बताया है, इन्होंने मेद एक्स्ट्रा बताया। यहाँ पे इन्होंने सिर्फ रक्त बताया, इन्होंने मांस और त्वचा एक्स्ट्रा बता दिया। ठीक, हिक्का के भेद। हिक्का के कितने भेद होते हैं? चरक और सुश्रुत ने पाँच पाँच। चरक के कौन से? अन्नजा, व्यपेता, शूद्रा, महा और गंभीरा। चरक ने व्यपेता के स्थान पर यमला बताया है। ये सब आप लोगों का रोग निदान, काय चिकित्सा, ये सब रिवाइज हो रहा है, तो आप लोगों को पढ़ के ऐसा लग रहा हो कहीं तो पढ़ा है हमने ये, मतलब। और भेद तो हम लोग जब एग्ज़ाम देते हैं कॉलेज में भी तो हम लोग पढ़ते ही हैं, क्योंकि हमको कम से कम ये चीज़ के नाम पता होना चाहिए, अंदर तो हम लिख लेंगे, तो नाम तो हमको याद रहते ही हैं। तो कौन कौन से हैं हिक्का के? अन्नजा, व्यपेता, शूद्रा, महा और गंभीर।
और सुश्रुत ने कितनी बोली है? व्यपता के स्थान पर यमला बोली है। अब इसके बाद हम देखते हैं अतिसार के भेद। तो अतिसार के कितने भेद होते हैं? छः भेद होते हैं, वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, भयज और शोकज। ठीक है, यह होगा अतिसार के छः भेद। आचार्य सुश्रुत ने भयज के स्थान पर क्या बोला है? आमज बोला है। ठीक है, तो आचार्य सुश्रुत के अनुसार अतिसार के कितने भेद है? छः। छः छः सबके अनुसार है, लेकिन नाम अलग अलग बताएं। आचार्य चरक के वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, भयज और शोकज, और वाग्भट के भी चरक के अनुसार। और आचार्य सुश्रुत के वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, आमज और शोकज, और माधव निदान के भी सुश्रुत के अनुसार है। ठीक है, अब विसर्प के भेद। विसर्प के भेद आचार्य सुश्रुत ने पांच बताए, आचार्य चरक ने सात बताए। चरक के सात, सुश्रुत के पांच। तो चरक ने कौन सा बताया? वात, पित्त, कफ, सन्निपातज, अग्नि, कर, अग्नि, ग्रंथि और कर्दम। तो अग्नि वाले में कौन सा दोष होता है? वातज और पित्तज। ग्रंथि में वात, कफज और कर्दम में होता है कफ, पित्तज। ठीक है, और आचार्य सुश्रुत ने पांच कौन से बताए? वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज और शतज। अब आगे देखते हैं हम तृष्णा के भेद। तृष्णा के कितने भेद होते हैं? पांच चरक के अनुसार, और सुश्रुत के अनुसार सात। तो वो कौन से? वातज, पित्तज, आमज, उपसर्गज और क्षयज। यहाँ पे आके हमको रुकना है कि अगर चरक के अनुसार तृष्णा के भेद बोल रहे हो तो डायरेक्ट मत कर देना वात, पित्त, कफ। वातज, पित्तज, आमज, उपसर्गज और क्षयज। ठीक है, और आचार्य सुश्रुत के अनुसार वातज, पित्तज, कफज, आमज, शतज, क्षयज और भक्त निमित्तज। तो उन्होंने कौन कौन से एक्स्ट्रा बताए हैं चरक के बाद में? एक तो कफज बता दे जो हमने उधर छोड़ा था, और शतज बताया और भक्त निमित्त बताया। तो जो उपसर्गज को हटा दिया। तो आचार्य चरक के अनुसार वात, पित्त, आमज, उपसर्गज और क्षयज। सुश्रुत के अनुसार वात, पित्त, कफज, आमज, क्षयज, शतज और भक्त निमित्तज। विष के वेग आचार्य चरक के अनुसार आठ, सुश्रुत के अनुसार सात। इसको हम अगतंत्र में देखेंगे या फिर सुश्रुत के कल्प स्थान में कहीं। चरक ने बस ऐसा मान लो, चरक ने जो सात बताए हैं वह तो सेम है सुश्रुत के जैसे, लेकिन आठवां मृत्यु इसमें उन्होंने एक्स्ट्रा बताया। और जानवरों में कितने होते हैं? चार, और पक्षियों में कितने होते हैं? तीन होते हैं, तीन वेग आते हैं। ठीक है, आप देखते हैं स्थावर विष की संख्या। तो स्थावर विष की संख्या आचार्य चरक के अनुसार इक्कीस, सुश्रुत के अनुसार पचपन और भाव प्रकाश के अनुसार नौ होती है। और अधिष्ठान कितने होते हैं? स्थावर विष के दस होते हैं और जांगम विष के सोलह होते हैं। तो उसमें सब पत्र, फल, मूल, त्वक ये सब आ जाएगा। और जांगम विष में सब दांत, त्वचा, नख, रोम, मतलब जिस भी पक्षी के, पशु पक्षी के कहीं भी विष होता है उस ऑर्गन का नाम आ जाएगा, तो वो हो जाएंगे जांगम विष के अधिष्ठान। अब विष के गुण, तो विष के गुण लघु, उष्ण, तीक्ष्ण ये सब तो कॉमन है, लेकिन आचार्य चरक ने नौ नौ तो सब में लगभग लगभग सेम है, व्यवाही विकासी ये सब, लेकिन आचार्य चरक ने बोला है अनिर्देश्य रस, आचार्य सुश्रुत ने बोला है अविपाकी, आचार्य वाग्भट ने दोनों बोला है, अनिर्देश्य रस भी बोला है और अपाकी भी बोला है। ठीक है, तो अनिर्देश्य रस किसने बोला है? चरक ने भी और वाग्भट ने भी। अपाकी किसने बोला है? सुश्रुत ने और वाग्भट ने। और शारंगधर ने आठ बताए हैं, छेदी, मदावह, योगवाही आदि गुण बताए हैं। ठीक है, तो आचार्य शारंगधर के अलग है, उन्होंने आठ बताए। फिर आप आगे आते हैं सर्प के भेद, सर्प कितने प्रकार के होते हैं? तो आचार्य चरक के अनुसार तीन प्रकार के होते हैं और सुश्रुत के अनुसार पाँच। तीन कौन से? दर्विकर, मंडली और राजीमान। दर्विकर कितने होते हैं? छब्बीस, मंडली बाईस और राजीमान होते हैं दस। दर्विकर वातज, मंडली पित्तज और राजीमान कफज। आचार्य सुश्रुत ने दो और बताए, निर्विष और वैकरंज। तो संख्या तो सेम है, दर्विकर की छब्बीस, मंडली की बाईस और राजीमान की दस, लेकिन निर्विष की बारह और सॉरी हाँ निर्विष की बारह और वैकरंज की दस, तीन और सात। ठीक है, या फिर वैकरंज की हम तीन भी लिखेंगे तो चलेगा। अब आगे देखते हैं हम सर्पदंश के भेद, कि हमने सर्प तो देख लिया कि कितने प्रकार के होते हैं, कि उनके दंश अलग अलग प्रकार के होते हैं, क्योंकि हम हम हमारे पास कोई पेशेंट आएगा तो हम उसका सांप थोड़ी लेके आएगा, दंश लेके आएगा, तो हमको पता होना चाहिए कि कौन से वाला दंश है। तो तीन प्रकार के होते हैं सुश्रुत के अनुसार, सर्पित, रदित और निर्विष। और वाग्भट के अनुसार होता है तुंडाहत, व्यालीड, व्यालुप्त, द्रंष्टक और द्रंष्टा निपीड़ित। आचार्य सुश्रुत ने सर्प के भेद बताए हैं पाँच और सर्पदंश के बताए हैं तीन, और वाग्भट ने सर्पदंश के भेद बताए हैं पाँच, तुंडाहत, व्यालीड, व्यालुप्त, द्रंष्टक और दंष्टानी पीड़ित। ठीक है, फिर अब इससे काट लिया तो उसको क्या करेंगे हम, तो पट्टी बांध देंगे, मतलब जहाँ भी उसको सांप ने काटा उसके ऊपर थोड़ा ऊपर हम अरिष्टा बंधन करते ताकि वो ऊपर तक ब्लड वो पॉइजन नहीं जाए। तो चरक ने क्या बोला, मंत्र और अरिष्टा दोनों से विष को बांधने का निर्देश है कि मंत्र से मंत्रित करके और फिर बंधन बांधना है। और आचार्य सुश्रुत ने क्या बोला है, एक एक अरिष्टा बंधन बांधना है दंश के चार अंगुल ऊपर, जहाँ भी सांप ने काटा है उसके चार अंगुल ऊपर पे हमको बंध बांधना है। अब आगे हम देखते हैं शस्त्र शस्त्र कर्म। तो सुश्रुत ने कितने बताए, अष्टविध शस्त्र कर्म बताए, चरक ने दो एक कम बताए, षड्विध और वाग्भट ने तेरह बताए। सुश्रुत वाला तो आपको याद होगा, छेदन, भेदन, लेखन, वेदन, ऐषण, आहरण, स्त्रावण और सीवन। आचार्य चरक ने ऐषण और आहरण नहीं माना है, ठीक है। और आचार्य सुश्रुत वाग्भट ने सुश्रुत वाले आठ में उत्पाटन, कुट्टन, बंध, मंथन, ग्रहण और दहन, तो ये अष्टांग हृदय वाला है, ठीक है। और अष्टांग संग्रह ने दहन भी नहीं बताया, तो अष्टांग संग्रह के अनुसार बारह और हृदय के अनुसार तेरह होते हैं। छेदन, भेदन, लेखन, वेदन, ऐषण, आहरण, सीवन और विस्रावण। चरक ने ऐषण और आहरण नहीं बताया है, वाग्भट ने उत्पाटन, कुट्टन, मंथन, ग्रहण और दहन एक्स्ट्रा बताए हैं, ठीक है। अब आगे आते हैं व्रण बंधन के भेद।
चरक ने तो दो ही बताया, दक्षिणावर्त या वामावर्त, कि मतलब क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज बांधना है। आचार्य सुश्रुत ने फोर्टीन और वाग्भट ने फिफ्टीन बताया। वाग्भट ने क्या करा, सुश्रुत जो फोर्टीन है उनमें एक जोड़ दिया। तो कौन कौन से सुश्रुत के अनुसार? कोश, दाम, स्वस्तिक, अनुवेलित, मुत्तोली, मंडल, स्थगिका, यमक, खटवा, चीन, विबंध, वितान, गोफणा और पंचांगी। और उसमें एक और जोड़ देंगे तो उत्संग हो जाएगा। ये जो ये बंधन वाला टॉपिक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे एक क्वेश्चन तो कंफर्म आता ही है। या तो कौन सा कि, किसने कितने बंध बताए ये पूछ लेंगे, या फिर पूछ लेंगे कोश बंध कहाँ बांधते हैं, कोफणा कहाँ बांधते हैं, पंचांगी कहाँ बांधते हैं, ऐसे पूछ लेंगे। या फिर स्थान बता देंगे कि हनु में कौन सा बंध बांधते हैं, इस टाइप से। ठीक है। उदावर्त के तो हमने देख लिया था अभी छः भेद, वो मल, मूत्र, पुरुष, सॉरी मूत्र, पुरुष, शुक्र और अपान वायु था, और एक शर्दी और शौतु था चरक के अनुसार। सुश्रुत के अनुसार तो हमने वो तेरह प्रकार के वेग देखे थे, काश्यप के छः और भेल के चार है। ठीक है। अश्मरी का चरक ने एक भेद बताया। चरक अश्मरी का एक बार मैं और कंफर्म करके बता दूंगी, मुझे ऐसा लग रहा है कि अश्मरी के कहीं सात भेद भी चरक ने बताए हैं, सात या पाँच, और सुश्रुत ने चार बताए, वातज, पित्तज, कफज और शुक्रज। ये यहाँ पे याद रखना। तो चार से हम वात पित्त कफ सन्निपातज या फिर वातज पित्तज कफज रक्तज पे जाते हैं। अश्मरी में शुक्र अश्मरी भी है। ठीक है। आवरण, आवरण का वर्णन कहाँ किया है? वात व्याधि में किया है। आवरण कितने होते हैं? चरक के अनुसार फोर्टी टू, वाग्भट के अनुसार ट्वेंटी टू और सुश्रुत के अनुसार तेरह आवरण होते हैं। माधव ने आवरण नहीं बताया। चरक ने कितने बताए? फोर्टी टू, वाग्भट ने ट्वेंटी टू और सुश्रुत ने तेरह। शुक्र दोष भी हमने देख लिया चरक के अनुसार, वे तनु, शुष्क, फेनिल, अवसादी, अन्य धातु, षष्ठ, ये सब जो थे। ठीक है। और सुश्रुत ने ग्यारह बताए हैं, पाँच साध्य, चार कृच्छ साध्य और दो असाध्य। ठीक है। बाकी तो ये आगे जो मैंने नोट्स बनाए थे वो इसमें लगे हैं। तो आज हमने govind Parikh का पेज नंबर दो से पेज नंबर पाँच तक पढ़ लिया। अगर आप लोगों को इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इसके इनके नोट्स का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे एंड्रॉयड App की लिंक दी हुई है, वहाँ जाके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आगे इस टाइप की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.